आप देख रहे हैं कर्मचारियों और सरकारी योजनाओं से जुड़ी खबरों का आपका अपना चैनल Employee Khabar.
नमस्कार दोस्तों, Employee Khabar चैनल के एक और नए वीडियो में आप सभी दोस्तों का फिर से एक बार स्वागत है। दोस्तों यहाँ पर इंडियन रेलवे की तरफ से यहाँ पर दो प्रमुख खबरें निकल कर आ रही है। जैसा कि आपको पता होगा कि पिछले कुछ दिनों से यहाँ पर मीडिया और सोशल मीडिया में रेल को लेकर कि यहाँ पर जो है इतनी तारीखों से ट्रेन चलने वाली है, यहाँ से यहाँ तक के यात्रियों को उनके घर पहुँचाने के लिए विशेष ट्रेनें यहाँ पर चलाई जाएगी, इस तरह की कई खबरें यहाँ पर जो है मीडिया में थी। और यहाँ पर आपने कल ये भी देखा होगा कि मुंबई के बांद्रा स्टेशन पर यहाँ पर करीब 2000 से भी ज़्यादा यहाँ पर कर्मचारी इन्हीं खबरों की वजह से यहाँ पर रेलवे ट्रेन स्टेशन पहुँच गए कि यहाँ पर जो है आज से ट्रेन चालू हो जाएगी। तो यहाँ पर इन सभी खबरों का खंडन करते हुए IRCTC ने फिर से यहाँ पर जो है ट्वीट करके जानकारी दी है कि जब तक यहाँ पर जो है लॉकडाउन है, यानी कि तीन मई तीन मई तक कोई भी ट्रेनें यहाँ पर जो है नहीं चलने वाली है, पैसेंजर ट्रेनें कोई भी यहाँ पर जो है नहीं चलने वाली है। जैसा कि IRCTC की तरफ से किया गया ट्वीट आप यहाँ स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, जिसमें उन्होंने साफ-साफ लिखा है कि 3 मई 2020 तक कोई भी पैसेंजर ट्रेनें यहाँ पर जो है नहीं चलने वाली है। तो यहाँ पर किसी भी कर्मचारी को, किसी भी व्यक्ति को 3 मई तक यहाँ पर जो है ट्रेनों की बुकिंग संबंधी कोई भी खबरें आपको सोशल मीडिया या मीडिया पर यहाँ पर नज़र आती है तो उस पर आपको जो है ध्यान नहीं देना है। दूसरी बड़ी खबर यहाँ पर IRCTC इंडियन रेलवे तरफ की ओर से ही यहाँ पर जो है जारी की गई है। यहाँ पर IRCTC ने जो है पहले यहाँ पर जो बुकिंग चालू कर दी थी कि 15 तारीख से यदि लॉकडाउन समाप्त होगा तो यहाँ पर जो है पैसेंजर्स को इधर से उधर ट्रेवल करने के लिए जो बुकिंग चालू की थी, तो ऐसे लोगों के लिए उनकी बुकिंग का पैसा यहाँ पर IRCTC उनको जो है रिफ़ंड करेगा और ये पैसा जो है पूरा का पूरा रिफंडेबल होगा। यानी कि इसमें जो IRCTC यहाँ पर जो चार्ज काटती है टिकट कैंसिल करने पर, वो चार्ज यहाँ पर IRCTC की तरफ से नहीं काटा जाएगा। और यहाँ पर IRCTC की तरफ से भी, इंडियन रेलवे की तरफ से भी यह निवेदन किया गया है कि 3 मई तक कोई भी ट्रेन नहीं चलने वाली है, तो इस तरह की खबरों पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे और आप अपनी टिकट यहाँ पर यदि कैंसिल कर रहे हैं तो आपको आपका पैसा यहाँ पर पूरा वापस दिया जाएगा। I hope कि हमारे द्वारा दी गई ये दोनों जानकारियाँ आपको जो है पसंद आई होगी। ये वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट किसी वीडियो में ऐसी जानकारी के साथ, तब तक के लिए बने रहिएगा Employee Khabar चैनल के साथ। जय हिंद, जय भारत।